सकते हैं आरती जी अभी सो रही है, इनका जो है ना इतना ज़्यादा मतलब सर दर्द होने लगा ना। अभी तेल देखिए यहाँ पे है, अभी लगाए हैं कपार देखिए पूरा। यानी हम सो गए थे तो रोती रही, इनका आँख जो है ना फूल गया, ठीक है। सुबह जब हम जगे ना तब देखिए, तब हमको पता चला कि ये तो रो रही थी। तब इनको थोड़ा सा भी दिमाग रहता तो सोचती ना कि चलो अभी जो है ना घर से दूर क्यों है, यही टेंशन को दूर करने के लिए ना हम काहे के लिए याद करके रोएंगे, हैं। लेकिन ना नहीं सुनती है ये मेरी। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, प्रणाम। कैसे आप सब? आप सबका स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते कि अच्छे ही होंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आरती जी फ़िलहाल सो रही है, आप लोगों को हम दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आरती जी अभी सो रही है। इनका जो है ना इतना ज़्यादा मतलब सर दर्द होने लगा ना। अभी तेल देखिए यहाँ पे है, अभी लगाए हैं कपार देखिए पूरा तेल वगैरह लगाए हैं। इनको भी सर्दी खांसी, हमको भी हो गया है सर्दी खांसी, है ना। तो दोस्तों अभी जो है ना इनको तो जानबूझ के ये जो है ना अपना हालत ख़राब कर ली है, नहीं तो ये कल सही थी, है ना। ये जानबूझ के जो है अपना हालात ख़राब कर ली है। आरती जी रात भर जो है ना पता नहीं हम सो गए थे तो रोती रही, इनका आँख जो है ना फूल गया, ठीक है। सुबह जब हम जगे ना तब देखिए, तब हमको पता चला कि ये तो रो रही थी, तब ना इनका ये हाल हुआ है। पूछे तो बोल रही थी ना हम नहीं रो रहे, लेकिन आँख से तो किसी का भी आदमी का मतलब पता चल ही जाता है कि वो रोते हुए इंसान जो नहीं रोते हैं तो फर्क तो दिख ही जाता है ना दोनों में कितना फ़र्क है। तो ये काफ़ी ज़्यादा रोने लगी, बहुत ज़्यादा पूछे तब बताई कि ना हमको जो है ना उस दिन का याद आ गया जिस दिन घटना हुआ था chhotu का, chhotu का घटना का याद आ गया, काफ़ी ज़्यादा रोई आरती जी, है ना। और तब इनको हम बहुत डांटे दोस्तों। अभी जो हम घर छोड़ करके आए हैं किस लिए आए हैं, हैं? यही ना कि तुम जो है ना सब चीज़ भूल जाओ, तुम अच्छा से रहो, नहीं तो हमको क्या कीड़ा काटता है कि हम घर छोड़ के जो आए हैं तो हम किस लिए आए हैं दोस्तों? उसी लिए ना कि आरती जी के टेंशन जितना भी डिप्रेशन में जो भी है सब निकल जाएगा, अपना जो है ना आराम से रहेंगे, है ना। और घर पे रहती थी टेंशन काफ़ी ज़्यादा, खाना पीना कुछ भी इनके शरीर में मतलब थोड़ा सा भी जो है ना लाइक नहीं करता था। और आप लोग देखते ही होंगे दवाई पे दवाई, दवाई पे दवाई खिलाते थे, तब पर भी ठीक नहीं रहती थी। इतना दूर जो आए हैं घर छोड़ करके, हम इन्हीं के भलाई के लिए आए ना कि चलो सही रहेगी, अच्छा से है, कोई टेंशन नहीं लेंगे। और लेकिन ये समझती ना है कि आखिर हम क्या बोल रहे हैं, नहीं बोल रहे, थोड़ा सा भी नहीं समझती है।
देखते हैं मेरा भी मुंह किस तरह हो गया है सर्दी से। अब हम अपना दुख देखेंगे, इनका देख कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हम दोनों वैसे ही हो गए। ये तो चलो इनको सर्दी हुआ खांसी हुआ तो मतलब फिर भी जो है ना इनको गर्म पानी कर कर के दे रहे थे, ठीक है, फिर भी जो है ठीक हो गए थी ये ठीक हो गई थी। लेकिन ये जो है ना रात में जानबूझ के अपना तबीयत फिर से ख़राब कर ली है। इनको हम बार बार समझाते हैं नहीं रोने के लिए, लेकिन ये नहीं मानी, पता नहीं। अब हम सो गए, हम जो है ना सर्दी खांसी थे तो माथा काफ़ी ज़्यादा दर्द कर रहे थे तो हम जल्दी ही सो गए थे, लेकिन ये तो अपना रो रो करके बुरा हाल कर लिया है। चाय ले आओ, अदरक डाल दिया था ना, ठीक है। तो चाय बनाए भेगना, उन्हीं को बोले भेगना को बनाने के लिए अदरक डाल करके, ताकि माथा दर्द जो भी रहे इनका सब ठीक हो जाएगा। अभी देखते हैं, इनसे लगेगा कुछ नहीं होगा, देखिए इनको इनसे लगेगा कुछ नहीं होने वाला है अभी, लेकिन क्या करेंगे दोस्तों, इनको तो हम बहुत समझाते हैं, बहुत ज़्यादा समझाते हैं, बट समझती ना है। बच्चा एक तो पहली बच्चा वाला बुद्धि है, है ना, मतलब कभी कभी बच्चे वाला बुद्धि जैसा करने लगती है कि कुछ समझ में नहीं लगता है। चलिए अब क्या करेंगे, हम अपना दुख भुला के इनको अपना जो है ना देखभाल करना, हर एक चीज़ करना, लेकिन ये कुछ नहीं समझती है। इनको थोड़ा सा भी दिमाग रहता तो सोचती ना कि चलो अभी जो है ना घर से दूर क्यों है, यही टेंशन को दूर करने के लिए ना हम काहे के लिए याद करके रोएंगे, हैं। लेकिन ना नहीं सुनती है ये मेरी, हम क्या करेंगे। वैसे तो हम काफ़ी ज़्यादा समझाते हैं इनको नहीं रोने के लिए, नहीं टेंशन लेने के लिए, लेकिन नहीं। घर पे अभी भी फ़ोन किए घर से, बोले ठीक है ना, तो अब हम क्या बताएंगे घर वाले को। हम बोले हाँ ठीक है, झूठ मूठ का टेंशन काहे के लिए देंगे, बोल देते ठीक नहीं है तो वो लोग भी परेशान हो जाते। फिलहाल अभी वो लोग अपना काम करते हैं, खेती बाड़ी सब वो लोग अपना काम कर रहे हैं। और लोग को बता देते Aarti का फिर से तबीयत खराब हो गया, माथा दर्द ये वो है ना, तो काफ़ी ज़्यादा वो लोग टेंशन में आ जाते हैं। इसलिए हम कुछ नहीं बताएं दोस्तों, सच में सुबह सुबह झूठ नहीं बोलेंगे। अभी तो ज़्यादा वैसे टाइम ही नहीं हुआ है फिलहाल, जो है ना आठ बज के तेईस मिनट हुआ है, ये देखिए आठ तेईस। चलिए कैसनो भी करके जगी और मुंह तो धोई, और मुंह धोने के कारण सो वजह से सो गई फिर से ये, है ना। चलिए सो अभी तो फिलहाल चाय बन गया है और एक छोटा सा ब्लॉग है दोस्तों, इस ब्लॉग को हम करते हैं एंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।